राहुल जी से मेरी एक विनती है, अगर आप चाहते हो देश में जनगणना करना, जाति की मत करो, आप गरीब की करो कि किस समाज में कितने गरीब हैं, उसका उत्थान कैसे किया जाए, उसको करने के लिए आप नहीं आगे बढ़ोगे, आप उसका विरोध कर रहे हो तो ना तो आप गरीब के साथ हो और ना ही संविधान के साथ हो, केवल केवल आप वोट बैंक के साथ हो। सपने देखना बंद करो। अब प्रधानमंत्री भाजपा के बनेगा Modi जी के बाद, मुझे इतना उम्मीद है देश की जो आवाज़ है Yogi जी की है। राहुल जी बता दें कितने मुख्यमंत्री आदिवासी रहे, कितने प्रधानमंत्री आदिवासी रहे या मुसलमान रहे। इनको एक सपना आया था कि मैं हिंदुस्तान को जोड़ने की यात्रा करूंगा। मम्मी से बोला, मम्मी मुझे सप-, सपना आया है और मैं देश का भ्रमण करके देश को जोड़ूंगा, जब देश जुड़ा हुआ है ऑलरेडी है। फिर बोला मम्मी से, मम्मी मैं मोहब्बत की दुकान खोलूंगा, काम चला नहीं तो मोहब्बत की दुकान भी टाटा फीस हो गई।
नमस्कार, आप The News देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। राहुल गांधी पिछले कुछ महीनों से लगातार एक बात पर बहुत ज्यादा जोर दे रहे हैं और वो है जातिगत जनगणना। लेकिन जातिगत जनगणना की बात करते हुए कभी ना कभी ऐसे टॉपिक्स पर वो आ जाते हैं जिससे कहीं ना कहीं फिर से विवादित चेहरा उनका सामने आ जाता है। अब वो कह रहे हैं मैंने कभी किसी मिस India को नहीं देखा जो दलित हो, आदिवासी हो, ओबीसी हो। दरअसल पूरी राजनीति अभी राहुल गांधी की इसी पर टिकी हुई है। तो वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो किरण रिजिजू ने पलटवार किया है इस मामले में, कहा है कि देश की राष्ट्रपति इस समय आदिवासी समाज से आती है, देश के प्रधानमंत्री ओबीसी समाज से आते हैं और लगातार राहुल गांधी का इस ओर ध्यान है कि कैसे जातिगत जनगणना करवाई जाए। कह रहे हैं या तो अभी इसको करवा ले Modi जी, नहीं तो फिर अगली बार नया प्रधानमंत्री इसको कराएगा। यानी कि उनको लग रहा है कि वो अब आने वाले समय में प्रधानमंत्री बनने वाले हैं और वो आकर के जातिगत जनगणना करवा देंगे। हमारे साथ पसमांदा मुस्लिम समाज राष्ट्रीय उत्थान समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष एहसान अब्बासी खान है, इनसे चर्चा करेंगे इस बारे में कि इनको क्या लग रहा है। सर, राहुल गांधी तो बड़ा दावा कर रहे हैं, कह रहे हैं देखो अभी मैं लिस्ट मैंने चेक की मिस India की, कोई उसमें दलित नहीं है, ओबीसी नहीं है, आदिवासी नहीं है, ये भेदभाव हो रहा है, सरकार भेदभाव कर रही है। क्या कहेंगे आप इस पर? लगातार आजकल पूरी राजनीति उनकी इसी पर टिकी हुई नजर आ रही है।
नहीं, Modi जी भेदभाव नहीं कर रहे, भेदभाव तो Congress ने किया, चाहे वो मुस्लिम समाज के लोग हों, चाहे दलित समाज के लोग हों, चाहे आदिवासी हों। सत्तर वर्षों में राहुल जी बता दें कितने मुख्यमंत्री आदिवासी रहे, कितने प्रधानमंत्री आदिवासी रहे, कितने राष्ट्रपति आदिवासी रहे और कितने राज्यपाल आदिवासी रहे या मुसलमान रहे या फिर ओबीसी रहे या फिर दलित समाज के रहे। आप चुनाव आता है तो दलित की बात करते हो, चुनाव जीत जाते हो तो फिर महल में बैठ जाते हो। अभी जाति की बात की आपने तो सदन में पूछा गया आपसे कि आपकी जाति क्या है, आप स्वयं अपनी जाति नहीं बता सके तो फिर जाति गणना कैसे कराई जाएगी? ये मैंने पूछा, ये सदन में पूछा गया, आपके सबके सामने पूछा गया, पूरे देश ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा है कि राहुल जी जाति बताओ अपनी, आप अपनी जाति अभी तक बता नहीं पाए सदन को, तो फिर हम
कहने कह, उस समय कहने लगे कि देखो मेरे को तो गाली दी जा रही है, अब इसके लिए माफी मांगी जाए।
नहीं, जाति पूछना गाली है, तो मैं नहीं मानता फिर आपको अपनी जाति नहीं बतानी चाहिए। मैं जाति बता सकता हूँ कि मैं अब्बासी समाज से आता हूँ, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मेरा समाज अब्बासी समाज है, मैं सक्का समाज से आता हूँ, मेरे समाज ने पानी पिला के अपना पेट पाला है। क्या योजना दी थी आपने सक्का समाज को? क्या योजना दी थी आपने अलवी समाज को? क्या आपने योजना दी थी जुलाई समाज को? क्या आपने योजना दी थी भटियारे समाज को? क्या आपने योजना दी थी रंगरेज समाज को? एक तो नाम बता दो ना। आपने सत्तर वर्ष राज किया, क्या योजना दी थी आपने? क्या हमारा भला किया था आपने? क्या अब्बासी समाज का आपने कोई मुख्यमंत्री बनाया? रंगरेज समाज का कोई मुख्यमंत्री बनाया? क्या आपने कोई जुलाई समाज का कोई मुख्यमंत्री बनाया? कोई राज्यपाल बनाया? कुछ नहीं बनाया आपने। अब क्योंकि आपकी जो जो गठजोड़ है वो बड़ा खतरनाक है, उसका उस उसके माध्यम से आप बोलना चाहते हो। अभी विपक्ष का आप, ने, आप नेता बने हो, अब्बासी को बना देते, मुसलमान थे आपके पास में, आप फकीर को बना देते, आप जुलाहे को बना देते, आप ही क्यों बने? तो आप चाहते हो हमेशा सर्वोच्च पद पाना चाहते हो, चाहे वो राष्ट्रपति का हो, चाहे प्रधानमंत्री का हो, चाहे वो आपका अध्यक्ष पद का हो, चाहे वो प्रधानमंत्री पद का हो, आप सिर्फ ये चाहते हो। और हम ये चाहते हैं कि आप देश की सेवा करो, देश की सेवा करने के बाद में जो समाज गरीब पिछड़ा पिछड़ा है उसको आगे लेके आओ। आप ये नहीं करोगे, आप केवल केवल बयानबाजी करोगे और मीडिया में आने के लिए ऐसे बयान देते हो जिससे देश का माहौल खराब हो।
मीडिया का भी आपने जिक्र किया, वो तो मीडिया कर्मियों से भी जाति पूछते रहते हैं। अभी बीते चुनाव में भी एक किस्सा बहुत वायरल हुआ था कि यूपी में जब उनकी यात्रा निकल रही थी, एक मीडिया वाले के पीछे वो पड़ गए थे, अपनी जाति बताओ, जाति क्यों नहीं बता रहे, और Congress कार्यकर्ताओं ने उस मीडिया वाले को पीटा भी था। लेकिन वही सवाल जब इनसे पूछ लिया जाता है जाति को लेकर के, तो पूरी Congress जो है आग बबूला हो जाती है। वो सुप्रिया श्रीनेत जो दस दिन पहले कह रही थी कि सबकी जाति बताओ जाति, राहुल गांधी की जाति के सवाल को लेकर कहती हैं कि ये असंवैधानिक हो गया, संविधान फिर से बोल देते हैं संविधान खतरे में आ गया।
संविधान तो खतरा Congress के हाथों में आया। मेरा देश जब आज़ाद हुआ था, आपके नाना जी ने अपने स्वार्थ के लिए इस देश के दो टुकड़े कर दिए, हिंदू मुस्लिम को नंगा कर दिया। वो दर्द, वो तंज अभी तक हमारे परिवारों ने सहा है कि मैं मुस्लिम समाज से आता हूँ और मेरा परिवार, मेरे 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 समाज के परिवार या मुसलमानों के परिवार कुछ आधे उधर पहुँचे, कुछ आधे इधर रह गए। आज भी वो तंज सहते हैं। लेकिन आपने जो संविधान का नाम लिया है, संविधान में एक सौ कुछ बार संशोधन Congress ने किया है और वो अपने लाभ के लिए किया है, अपने लाभ के लिए और खासकर उन उसके उस समाज के लाभ के लिए जिसको वोट बैंक, जिसको वोट चाहिए था। आपने आपने वोट की खातिर संविधान का टुकड़े किए, आपने वोट की खातिर आपने संविधान को जगह जगह छेड़खानी की, आपने आपातकाल लगाया, संविधान के खातिर आपने आपातकाल नहीं लगाया, अपने स्वार्थ के लिए आप, आपने आपातकाल आप, आपातकाल लगाया। आपने एक समाज को वोट देने के लिए, सत्ता में हासिल करने के लिए आपने संशोधन किए संविधान में। ये आपकी गलत नीति रही है, ये आपकी एक वो सोच रही है कि मैं सत्ता में कैसे रहूं, मेरा समाज सत्ता में कैसे, मुझे वोट कैसे मिले। ये अब आपके परिवार की, आपके दादी जी, आपके नाना जी, आपके पिताजी की रणनीति यही रही है। अब समाज बदल गया है, अब देश की सरकार बदल गई है, अब सबका साथ सबका विकास के माध्यम से सरकार चल रही है। और जो जो योजनाएँ जो कभी नहीं मिली थी, जो परेशान मजबूर था, जो रोड पर बैठकर अपना पेट पालता था, दो वक्त की रोटी मजबूर करने के लिए परेशान होता था, आज उसके घर घर बैठे बैठे सब कुछ मिल रहा है। आज मेरा समाज, आज देश का गरीब आज पिछड़ा आज पिछड़ा पच्चीस प्रतिशत अब अमीरी रेखा में आ गया है। ये कहीं ना कहीं दस वर्ष का फल है। सत्तर वर्ष तक आपने दबा के रखा, आज वोट लेते रहे, लेकिन समाज का उत्थान नहीं किया, ना पढ़ाई के माध्यम से, ना व्यापार के माध्यम से, ना रोजगार के माध्यम से और ना ही शिक्षा के माध्यम से। आज देखो 2014 में जो मुस्लिम समाज को नौकरी मिलती थी वो केवल चार परसेंट थी, आज 2024 में दस पॉइंट छः परसेंट सरकारी नौकरियां मुस्लिम समाज को मिली है। ये कहीं ना कहीं बदलाव है और कहीं ना कहीं Modi जी का जो नेतृत्व है सबके लिए एक बराबर है। जो पिछड़ा पिछड़ा है उसका उत्थान करने का उन्होंने एक जो कदम उठाया है, हम उसके लिए बहुत ही सराहनीय है।
इसी बीच राहुल गांधी ये भी कह रहे हैं कि Modi जी अगर आप जाति जनगणना को नहीं करवाने के बारे में सोच रहे हैं तो आपकी बहुत बड़ी भूल है, आप जल्द से जल्द जो है जातिगत जनगणना करवाओ। अगर आप नहीं कराते हो तो आप देखोगे कि आने वाला प्रधानमंत्री जो है वो कैसे इस जातिगत जनगणना को कराएगा। और लोग इसको लेकर के कह रहे हैं कि आप इतनी ही अगर क्षमता है तो आप Congress शासित राज्यों में करवा सकते हैं। आपका क्या कहना है इस पर?
बिल्कुल ठीक कहा आपने। इनकी जो मैं कहना अभी जो ये सपने देख रहे हैं राहुल जी, इनको एक सपना आया था कि मैं हिंदुस्तान को जोड़ने की यात्रा करूंगा। मम्मी से बोला, मम्मी मुझे सप, सपना आया है और मैं देश का भ्रमण करके देश को जोड़ूंगा, जब देश जुड़ा हुआ है ऑलरेडी है। फिर बोला मम्मी से, मम्मी मैं मोहब्बत की दुकान खोलूंगा, काम चला नहीं, तो मोहब्बत की दुकान भी टाइटा फीस हो गई। तो इनका जो सपने हैं, इनका जो काम है वो बहुत ही विचित्र हैं, देश के जनमानस के समझ में नहीं आ रहे और न ही हमारे समझ में आ रहे हैं। अब ये केवल केवल राह भटक चुके हैं और ये अपना स्वार्थ के लिए मीडिया में ऐसे बयान देते हैं जो मीडिया में इनको दिखता रहे, मीडिया में ये चमकती रहे, यही इनका काम है।
क्या आप इस बयान का समर्थन करते हैं जो कुछ लोग कह रहे हैं कि देखिए राहुल गांधी जो सब जगह जाके ओबीसी, दलित, आदिवासी अभी पूरा जो शिगुफा छोड़े हुए हैं, खुद लीडर ऑफ अपोजिशन ये बन गए, इनको किसी आदिवासी को बना देना चाहिए था, किसी दलित समाज से आने वाले या ओबीसी समाज से आने वाले को बना लेना चाहिए था?
राहुल जी से मेरी एक विनती है, अगर आप चाहते हो देश में जनगणना करना, जाति की मत करो, आप गरीब की करो कि किस समाज में कितने गरीब हैं, उसका उत्थान कैसे किया जाए, उसको करने के लिए आप नहीं आगे बढ़ोगे। अभी सुप्रीम अभी सर्वोच्च न्यायालय ने यह कहा था कि जो आरक्षण है, जो क्रीमी लेयर है, उसको जो मिल रहा है उसको ना मिल के गरीबों को मिल जाए। आप उसका विरोध कर रहे हो, आप तो सरेआम गरीबों का विरोध कर रहे हो, जो गरीबों का हक है मिलना चाहिए था उसका विरोध कर रहे हो। जैसे कि बड़े बड़े हमारे नेता हैं, चाहे बहन मायावती हैं और बहुत से दलित नेता हैं जिनके मैं नाम गिना सकता हूँ, उनको आरक्षण लाभ मिल रहा है, क्यों मिलना चाहिए? उच्च न्यायालय ने यही तो कहा है, सर्वोच्च न्यायालय ने ये तो कहा है कि जो उनको लाभ, जो जो अमीर हैं उनको लाभ ना मिले और जो गरीब के तबके के लोग हैं चाहे किसी समाज को हो उसको आरक्षण मिले, आप उसका विरोध कर रहे हो। तो ना तो आप गरीब के साथ हो और ना ही संविधान के साथ हो, केवल केवल आप वोट बैंक के साथ हो, जो आप वोट लेते रहते हो और आप वोट मिलने वाला है नहीं। आप सपने मत, सपने देखना बंद करो। अब प्रधानमंत्री भाजपा के बनेगा, Modi जी के बाद मुझे इतना उम्मीद है, देश की जो आवाज़ है Yogi जी की है, Modi जी के बाद Yogi जी सत्ता पर आने वाले हैं। आप चिंता मत करो और Yogi जी जो न्याय करेगा सबके लिए करेगा।
तो ये आपने सुना हमारे साथ पसमांदा मुस्लिम समाज राष्ट्रीय उत्थान समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष एहसान अब्बासी खान को, जो राहुल गांधी लगातार जातिगत जनगणना की तरफ जोर दे रहे हैं और कई सारी चीज़ें इसको लेकर के कह रहे हैं, चाहे फिर उसमें मिस India का जिक्र हो, इसको लेकर के अपनी चर्चा जो है वो हमारे साथ रखें। आपकी इस पूरी चर्चा से जो राय हो आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और बने रहें The News के साथ।